हेलो बच्चों, आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं Ray of light के बारे में, Beam of Light के बारे में, Convergent Beam, Divergent Beam और Parallel Beam के बारे में। ऑलराइट, तो ये पांच टॉपिक्स आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Ray of light से। देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करें Ray of light की, तो रे का मीनिंग क्या होता है? आपने छोटी क्लासेस में पढ़ा होगा, रे और लाइन दो चीज़ें होती है अपने पास में। जो रे होती है, रे को हम क्या करते हैं, इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। मतलब उसका जो एक सिरा होता है वो होता है हेड और एक सिरा होता है वो होता है आपका टेल। हेड और टेल इसके दो हिस्से होते हैं, राइट। और जिस तरफ हेड बना होता है उस तरफ हम ये मानते हैं कि वो ऑब्जेक्ट उस डायरेक्शन में चल रहा है, मतलब वो उस डायरेक्शन में जा सकता है या जा रहा है। उसका जो हेड है वो ये रिप्रेजेंट करता है। टेल मतलब कि उसकी पूंछ, यानी कि जहां से वो स्टार्ट हुआ, जहां से वो चलना स्टार्ट कर रहा है, और हेड मतलब जिस तरफ वो जा रहा है। तो ये हम लोग रे को समझते हैं। और अगर हम लाइन की बात करें तो लाइन में क्या होता है कि हम बिल्कुल स्ट्रेट खींच देते हैं लाइन, है ना। इसमें किसी भी तरफ एरो नहीं होता, ना लेफ्ट में होता है और ना ही राइट में एरो होता है। इसके अंदर एरो कहीं से कहीं तक नहीं होता, राइट। तो ये डिफरेंस होता है रे के और लाइन के अंदर। ये आपने छोटी क्लासेस में पढ़ा होगा। अब अगर अपन जो लाइट है, लाइट के अंदर रे की बात करें कि Ray of light क्या होता है, तो इसमें हम कैसे समझते हैं कि जो लाइट आपके पास में आती है, चाहे वो सनलाइट हो गई, चाहे ट्यूबलाइट्स की लाइट हो गई या बल्ब की लाइट हो गई, कोई भी लाइट हो, वो अपने ऊपर या किसी भी बॉडी के ऊपर अगर गिरती है या किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर गिरती है, तो हम उसको समझेंगे कैसे कि लाइट हमारे पास में कैसे आ रही है। तो उसको समझने के लिए हम क्या करते हैं कि लाइट की लाइट को ये मान के चलते हैं कि लाइट जो है वो रेस के फॉर्म में आ रही है, मतलब रे के फॉर्म में आपके पास में आ रही है, तो इसलिए हम उसको एक रे कंसिडर करके चलते हैं। तो देखिए रे क्या होता है, a ray of light is the straight line path along which light travels. मतलब ये क्या हो गया, एक स्ट्रेट लाइन पाथ हो गया जिसके अलोंग लाइट ट्रेवल करती है, है ना। एक स्ट्रेट लाइन पाथ हो गया जिसके अलोंग क्या करेगी, लाइट ट्रेवल करेगी। या आप इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि लाइट जिस पाथ पर ट्रेवल करती है उस पाथ को हम लोगों ने रे से रे से रिप्रेजेंट किया है। मतलब जैसे अगर मान लीजिए मैंने यहाँ पे डायग्राम के अंदर ये बना दिया Ray of light, इस तरीके से एक एरो बनाकर Ray of light लिख दिया, और मैंने ये बोला कि ये जो रे है ये लाइट की रे है, तो इसका मतलब क्या है कि लाइट मेरी तरफ आ रही है, इस तरफ आ रही है, ठीक है, इस तरफ आ रही है, तो ये मैं बता रहा हूँ कि लाइट आ रही है। अब it is represented by an arrow head on a straight line, the arrow head represent the direction of the propagation of light. और जिस तरफ इसका एरो होता है वो हमको ये रिप्रेजेंट करता है कि लाइट इस डायरेक्शन में आ रही है। फॉर एग्जांपल अगर मान लीजिए कि मैं एक ऐसे बना देता हूँ एरो, तो इसका मतलब क्या हो गया, जो लाइट है वो इस तरफ आ रही है, है ना, एरो जिस तरफ बना हुआ है। लेकिन अगर इसी का जो एरो है अपन उल्टा कर देते हैं ये वाला, तो यहाँ पे क्या हो गया कि लाइट उस तरफ जा रही है, ऊपर की तरफ जा रही है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको इसमें ध्यान रखनी है। अब उसके बाद में अगर हम लोग Beam of Light की बात करें तो Beam of Light क्या होता है कि जब बहुत सारी रेज आपस में मिल जाती है और एक साथ चलती है तो उसको अपन बोलते हैं beam of light. A number of rays combine together form a beam of light, है ना। बहुत सारी रेज जब आपस में मिल जाती है उसको बोला जाता है Beam of Light. जैसे यहाँ पे देखिए डायग्राम के अंदर एक रे ये हो गई, दूसरी हो गई, ये तीसरी हो गई, ये चौथी हो गई, ऐसे बहुत सारी रेज जब आपस में मिल जाती है तो उसको अपन बोलेंगे Beam of Light. ऑलराइट। और वैसे भी जो लाइट होती है जनरली वो बीम के फॉर्म में आती है, क्योंकि सिंगल रे आपको मिलना मुश्किल होता है। लाइट हमेशा वैसे बीम के फॉर्म में आती है, बट हम शो करने के लिए दिखाते हैं कि हमारे पास में रे होती है लाइट की, है ना, उसका डायरेक्शन शो करने के अकॉर्डिंग। ऑलराइट, अब आगे बात करते हैं। आगे है अपने पास में Convergent Beam, Divergent Beam और Parallel Beam. देखिए सबसे पहले हम लोग समझेंगे Convergent Beam को। कन्वर्जेंट जैसे नाम से अपने को पता पड़ रहा है, कन्वर्ज होना, हो जाना। कन्वर्ज हो जाना मतलब एक ही जगह पर मिल जाना, अलग अलग जगह से आना और एक ही जगह पे आके मिल जाना, है ना। इसकी डेफिनेशन पढ़ते हैं। तो देखिए इसके डेफिनेशन में क्या बोला है इसने, it is that in which rays of light go to meet a particular point O. The width of the beam goes on decreasing as the rays proceed forward. मतलब कि पर्टिकुलर पर्टिकुलर डायरेक्शन या अलग अलग जगह से मान लीजिए रेज आ रही है, आकर वो किसी एक ही जगह पे मिल रही है, जो कि इस डायग्राम में दिखाया हुआ है। यहाँ पर ये O आपके पास में एक पॉइंट है, ये मान लीजिए पहली रे ए आई है ना, ये वाली आके यहाँ पे आई, ये रे दूसरी वाली बी मान लीजिए, ये सी मान लीजिए, ये डी मान लीजिए और ये ई मान लीजिए। देखिए A B C D E अलग अलग रेस क्या हुई, अलग अलग जगह से आ रही है, आकर मिली कहाँ पर, किसी एक पॉइंट ओ पर मिल गई। तो इस टाइप की बीम्स जो अलग अलग जगह से आ रही है और पर्टिकुलर एक पॉइंट पे आकर मिल जाती है, उनको अपन बोलते हैं Convergent Beam. और इसमें क्या होता है कि जो विड्थ होती है रेस के बीच की वो कंटिन्यूसली डिक्रीज होती है। वो कैसे, वो देखिए, जैसे कि अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे देखिए इन एक रे ए और दूसरी रे बी, इन दोनों के बीच में विड्थ क्या है, ज्यादा है। अब अगर ए को हम लोग यहाँ पे देखें और यहाँ पे देखें ए और बी को, तो इन दोनों के बीच का यहाँ पे इस जगह विड्थ देखिए क्या है, कम है एज कंपेयर टू यहाँ के। तो जैसे जैसे ये रेज आगे की तरफ बढ़ती है वैसे वैसे इन दोनों के बीच का या फिर इन सभी के बीच का जो विड्थ है वो कम होता जाता है, है ना। आप देख सकते हैं जैसे देखिए आगे यहाँ पे विड्थ कितना है, फिर यहाँ पर इन सारी रेज के अंदर जो विड्थ है वो धीरे धीरे क्या हो रहा है, एक दूसरे के बीच का जो विड्थ है वो कम होता जा रहा है, करेक्ट। इसको अपन बोलेंगे Convergent Beam. आप इसको इस तरीके से समझ सकते हैं कि मान लीजिए कोई ये कोई एक बस स्टॉप है, है ना, बस स्टैंड है, जैसे मान लीजिए कि ये दिल्ली का एक बस स्टैंड है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि अलग अलग स्टेट से, जैसे मान लीजिए ये हो गया हरियाणा, है ना, ये हो गया आपका बॉम्बे मान लीजिए, इसको हम मान लेते हैं गुजरात, और इसको अपन मान लेते हैं राजस्थान, इसको अपन मान लेते हैं एमपी, है ना। ये अलग अलग स्टेट है अपने पास में। इन अलग अलग स्टेट्स से बसें आ रही है और फाइनली आके मिल कहाँ पे रही है, ओ पॉइंट, जिसको अपन ने नाम दिया दिल्ली। दिल्ली में आके अलग अलग स्टेट से बसें आ रही है और दिल्ली में आके मिल जाती है। तो ये क्या हो गया, कन्वर्ज हो गई, सारी बसें अलग अलग जगह से आई और पर्टिकुलर दिल्ली के बस स्टॉप पे आकर कन्वर्ज हो गई, ठीक है। तो ये आप इस तरीके से भी इसको समझ सकते हैं। अब अगला जो है अपने पास में वो है Divergent Beam. देखिए Divergent Beam का मीनिंग क्या होता है, कन्वर्जेंट का जस्ट उल्टा, डाइवर्ज होना। डाइवर्ज होना मतलब एक ही पॉइंट से निकलना और अलग अलग डायरेक्शंस में फैल जाना। तो यहाँ पे देखिए, it is that in which rays of light come out of a point source S, मतलब एक पॉइंट सोर्स से लाइट निकलती है और स्प्रेड हो जाती है अलग अलग डायरेक्शंस में। जैसे यहाँ पे देखिए ये एस है अपने पास में इस डायग्राम के अंदर। अब इस एस से एक लाइट की रे इधर गई, एक लाइट की रे इधर गई, एक लाइट की रे इधर गई, एक इधर गई, एक इधर गई। इसको अगर अपन नाम दे दे ए, इसको बी, इसको सी, इसको डी, इसको ई, इस तरीके से अपन नेमिंग कर सकते हैं। The width of the beam goes on increasing as the rays proceed forward. जैसे जैसे रेज आगे की तरफ बढ़ती जाती है उनके बीच का जो विड्थ होता है वो कंटिन्यूसली बढ़ता जाता है। जैसे कि यहाँ पे अगर आप देखेंगे इस पॉइंट पर ये वाले में, तो इन दोनों के बीच का जो विड्थ है वो कम है यहाँ की बजाय। यहाँ पे इन दोनों के बीच में विड्थ कितना है, इस जगह पे ज्यादा है, इस जगह पे कम है, है ना। अगर इनको रेज को अगर और आगे बढ़ाएं तो देखिए और आगे में क्या हो गया, अगर यहाँ पे विड्थ देखेंगे तो यहाँ पे क्या हो गया, और भी विड्थ इन दोनों का ज्यादा है। तो जैसे जैसे ये रेज आगे बढ़ती जाएगी वैसे वैसे इनके बीच का जो विड्थ है वो भी कंटिन्यूसली बढ़ता जाएगा। ऑलराइट, तो इस टाइप की जो रेज होती हैं, बीम होती हैं, उनको अपन बोलते हैं Divergent Beam. अब देखिए इसको आप अगर दूसरे एग्जाम्पल से प्रैक्टिकली समझना चाहें, प्रैक्टिकल इन द सेंस एक जनरल एग्जाम्पल से अगर अपन समझें तो मान लीजिए ये बस स्टॉप था अपना दिल्ली का, है ना, इसका जस्ट उल्टा करेंगे अपन, दिल्ली से अलग अलग स्टेट में बस जा रही है। ये मान लीजिए एमपी में गई, ये मान लीजिए राजस्थान में गई, ये मान लीजिए आपकी गुजरात में गई, ये मान लीजिए आपकी बॉम्बे निकल गई, और ये मान लीजिए आपकी हरियाणा निकल गई, है ना। तो दिल्ली के बस स्टॉप से अलग अलग स्टेट के लिए बस निकल गई, तो ये क्या हो गया, इसको अपन एज अ डाइवर्जेंट समझ सकते हैं कि ये सारी बसेस क्या हो गई, डाइवर्ज हो गई एक दूसरे से। ऑलराइट, एग्जाम में आपको ये एग्जांपल्स नहीं लिखने, ये मैं आपको सिर्फ समझाने के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ, ये दिल्ली वगैरह के ऐसे एग्जांपल्स न लिखिएगा। मैंने आपको जो एग्जाम्पल बताए हुए हैं, जैसे ये Convergent Beam का डायग्राम बना हुआ है, आपको एग्जाम में इसी टाइप से लिखना है, ये एग्जाम्पल सिर्फ आपके समझने के लिए है, ठीक है। ओके, अब उसके बाद में हम लोग बात करते हैं Parallel Beam के बारे में। तो देखिए Parallel Beam क्या होता है, it is that in which all the rays move parallel to one another, the width of the parallel rays remains constant throughout. Parallel rays का मत, मतलब क्या होता है, पैरेलल का हम लोग ऑलरेडी मीनिंग जानते हैं कि पैरेलल का मीनिंग होता है एक दूसरे के साथ ही में पैरेलली चलना। जैसे मान के चलिए कि एक रे ये है, दूसरी रे ये है, तीसरी ये, चौथी और ये पांचवी, है ना, A B C D and E. अब ये पांचों रेज है, इन पांचों के बीच का जो विड्थ है ना वो कभी चेंज नहीं होगा। आप इनको कितना ही एक्सटेंड कर लो आगे, इन्फिनिटी तक भी लेके जाओगे, इन्फिनिटी मतलब जितना भी आपको लंबा खींचना है आप खींचते जाओ, इन रेस के बीच का डिस्टेंस कभी चेंज नहीं होगा। जितनी भी आ रही है वो एक साथ गिरेगी, है ना, सारी रेस एक ही साथ चलेगी without changing the distance between them. किसी के भी बीच का डिस्टेंस चेंज नहीं होगा, इनमें से सभी के बीच का डिस्टेंस फिक्स रहेगा और वो पर्टिकुलर किसी एक ही जगह पे जाके गिर जाएगी, सारी की सारी एक, एक ही साथ में। तो इस टाइप की जो रेज होती है उनको अपन बोलते हैं Parallel Beam. ऑलराइट, सो, uh, ये अपना सेकंड पार्ट था इस वीडियो का, आई मीन इस चैप्टर का। और इसके बाद हम लोग रिफ्लेक्शन के बारे में स्टार्ट करेंगे कि रिफ्लेक्शन क्या होता है, लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन क्या होता है। सो, बने रहिए एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।